नमस्कार, मैं डॉक्टर संजय जैन, एसोसिएट प्रोफेसर, सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर। इससे पूर्व मैं आपको कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, निर्देशांक ज्यामिति पे कुछ लेक्चर दे चुका हूँ। आज उससे आगे अपन बात करेंगे। अपन कोनिक सेक्शन पढ़ रहे हैं और कोनिक सेक्शन में आज हम उससे आगे बात करेंगे। कोनिक सेक्शन में आज हम ले रहे हैं पहला article, equation of the conic refer to its centre, जिसके सेंटर हम खुद रेफर्ड कर रहे हों। ठीक है, तो क्या है आर्टिकल, सीधा डेरिवेशन भी कभी-कभी ये पूछ लेते हैं। Find the equation of the conic refer to its centre as origin, उसके सेंटर हम ओरिजिन बना पाए, axis being parallel to the original axis, जो ओरिजिनल आपकी एक्सेस है उसके पैरेलल रहे वो एक्सेस, और तब आप उसको ओरिजिन पे शिफ्ट कर पाए। मान लिया हमको पता है कोनिक की इक्वेशन सेकंड डिग्री क्या होती है, A X square plus two H X Y plus B Y square plus two G X plus two F Y plus C is equal to zero. जो इक्वेशन वन से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो हमारी कर्व की इक्वेशन है। मान लिया इसका centre X dash Y dash ले रहे हैं हम, इसके सेंटर अगर हम X Y X dash Y dash लेते हैं तो आपको ध्यान होगा हम पहले वाले लेक्चर में देख चुके हैं कि जो एक्स के कोफिशिएंट बनते हैं और वाई के कोफिशिएंट बनते हैं वो क्या हो जाने चाहिए, जीरो के इक्वेट कर देते हैं। तो हमको ये इक्वेशन नंबर दो और तीन मिल जाएंगी जी, एक्स और वाई के कोऑर्डिनेट जीरो करेंगे तब। इससे हमें सेंटर के कोऑर्डिनेट कल हमने निकाले थे, B F minus B G H F minus B G upon A B minus H square, G H minus A F upon A B minus H square, ये सेंटर के कोऑर्डिनेट निकालते हैं हम। अब यहाँ से हाँ, अगर हम ओरिजिन को ट्रांसफ़र करते हैं तो जो इक्वेशन है हमारी इस आर्टिकल का 3.5 जो है वो रिड्यूस होके इसमें बनता है। ये हम पहले देख चुके हैं पिछले कल वाले लेक्चर में, A X square plus two H X Y plus B Y square plus C dash, ये हमने कल देखा था, जहाँ सी डैश बराबर क्या होता था ये हमने कल निकाला था। ठीक है, ये सी डैश जब हम सॉल्व करते हैं तो एक बड़ा अच्छा ये इक्वेशन हमको मिल रहा है। इसमें सी डैश की वैल्यू में ऊपर आ रहा है A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square upon A B minus H square. क्या कर रहे हैं हम, जब ओरिजिन पे ट्रांसफ़र करते हैं तो इक्वेशन ये बनती है, इसमें एक्स सेंटर के कोऑर्डिनेट सब्स्टिट्यूट करें हमने और वो सब्स्टिट्यूट करके इक्वेशन ये बन रही है ये, क्योंकि हमको ओरिजिन पे शिफ्ट करना है पैरेलल उसमें, तो ये सेंटर के कोऑर्डिनेट शिफ्ट करने पे हमको ये इक्वेशन बनती है। और इसमें जो न्यूमरेटर टर्म आ रही है जिसको हम डेल से डिनोट करते हैं, और ये जो डेल है, डेल बराबर A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square, ये रेड में हमने मेंशन किया है रेड ब्रैकेट में इसको डाल के इस फॉर्मूले को हमेशा याद रखना है। ये डिस्क्रिमिनेंट भी कहलाता है कोनिक का। क्लियर? जब ये वैल्यू हम वापस ए बी सी माइनस इसकी जब इसके अंदर रखेंगे सी डैश की वैल्यू में तो हमें ये कर्व मिलती है A x square plus two h x y. ये जो पाँचवें नंबर की इक्वेशन थी इसमें हम ये सी की वैल्यू रख देंगे तो ये इक्वेशन बन जाएगी। अब हमको क्या होगा, A x square two h x y b y square given होगा, हमें डेल की वैल्यू निकालनी है और A b minus h square नीचे रख के हम सीधा जब भी कर्व को ओरिजिन पे शिफ्ट करना चाहेंगे हम इन इक्वेशन से निकाल सकते हैं। क्लियर? ओरिजिन पे शिफ्ट करके हम ये आर्टिकल से निकाल सकते हैं, पर डेल हमें लेना पड़ेगा और इस डेल को निकालने के और क्या-क्या तरीके हो सकते हैं वो अभी हम आगे वाली स्लाइड में देखेंगे। ये जो एक्सप्रेशन है हमारा डेल वाला A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square, ये कहलाता है डिस्क्रीमेंट इस कोनिक का। और इसको हम आप डिटर्मिनेंट पहले पढ़ के आ चुके हैं। अगर मैं ये वाला सिंपल डिटर्मिनेंट लिखूं A H G H B F G F C, ये इनमें जो टर्म आ रही है टू एफ जी एच, तो ये डायगोनल टर्म आप देख लीजिए, ए बी सी आ रही है इधर से, क्लियर, और ये जी एफ जी जी पे डायगोनल हो रहा है अपोजिट, एफ एफ पे हो रहा है और एच एच पे हो रहा है। इसको जब ओपन करते हैं हम इस डिटर्मिनेंट को तो यही वैल्यू आती है A B C plus two F G H minus A F square minus B G square minus C H square. तो ये जान के ऐसी टर्म हमने बनाई जिसको डेल डिनोट किया, जो हमारे डिटर्मिनेंट फॉर्म में लिखी जा सकती है। क्लियर? ये डिटर्मिनेंट में लिखने के बाद ये पहला नोट हुआ जिसमें हमें ये क्लियर हुआ कि डिस्क्रिमिनेंट को हम डिटर्मिनेंट में लिख के सॉल्व कर सकते हैं। दूसरे में हम क्या कर रहे हैं कि लाइक, अ, कार्लेस स्मिथ ने कहा कि वैल्यू ऑफ सी डैश, जो सी डैश हम निकाल रहे थे उसमें जो two F G upon, uh, del upon A B minus H square आ रहा था, उसको हम इसमें से माइनस कर रहे हैं, सी माइनस सी डैश कर रहे हैं यहाँ पे। तो ये डिटर्मिनेंट, ये जो can be obtain by eliminating x dash y dash from equation two three seven, जो पिछली स्लाइड में है 237, उनमें से अगर हम एलिमिनेट करें तो ये डिटर्मिनेंट बनता है हमारे पास। और इसमें एक लास्ट टर्म आप देख रहे हो सी माइनस सी डैश, तो हम इसको दो डिटर्मिनेंट में ब्रेक कर देते हैं, सी वाला इधर ले लेते हैं और माइनस सी डैश वाला इधर ले लेते हैं, तो ये दो डिटर्मिनेंट में चेंज हो जाएंगे आपके। क्लियर? ये लास्ट वाले कॉलम को हम दो में ब्रेक कर रहे हैं, बाकी सेम है। क्लियर? और जब हम इसको आपको ध्यान दें तो ये जो पहला डिटर्मिनेंट है ये तो हमारा ऊपर वाला डिस्क्रिमिनेंट बन रहा है डेल, प्लस दूसरे डिस्क्रिमिनेंट को हम ये, अ, थ्री थ्री वाले एलिमेंट से खोलेंगे, क्योंकि हमारा जो, अ, ये एलिमेंट है वन थ्री टू थ्री, ये दोनों ज़ीरो ज़ीरो बन रहे हैं, इसलिए हम थ्री थ्री से ओपन करेंगे तो सी डैश आ जाएगा माइनस का और A B minus H square आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे, तो इससे सी डैश की वैल्यू क्या आ गई, del upon A B minus H square. अब ये आप देख रहे हैं वेरीफाई हो रहा है अपना, जो पिछले आर्टिकल में भी हमने पिछली स्लाइड वाले में हमने सी डैश को क्या लिखा था, del upon A B minus H square, वो यहाँ पे भी आ रहा है, इस तरीके से भी आ रहा है। क्लियर। अब तीसरा नोट ले रहे हैं हम, अगर डेल जीरो हो जाए, ये न्यूमरेटर वाली टर्म डेल जीरो हो जाए तो सी डैश भी क्या हो जाएगा, जीरो। सी डैश जीरो हो जाएगा, मतलब जो इक्वेशन थी हमारी A x square plus two H x y plus B y square plus C dash, वहाँ सी डैश जीरो हो जाएगा तो ये सिंपल एक इक्वेशन बन जाएगी जिसमें बराबर जीरो आ गया। और ये किसकी इक्वेशन है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की। तो जब भी हमारा सी डैश जीरो होगा हमें हमेशा क्या प्रेजेंट होगा, या पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन मिला करेगी। ये आर्टिकल हमारा उससे वेरीफाई हो रहा है कोनिक सेक्शन में। नेक्स्ट हम आ रहे हैं, एक नया आर्टिकल ले रहे हैं, किसी भी कोनिक का हम एसएमटोट कैसे निकालेंगे। एसएमटोट क्या होता है, अभी हम डिफरेंशियल कैलकुलस में भी एसएमटोट पढ़ेंगे। यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, एसएमटोट वो टेंजेंट है जो कर्व को या कोनिक को इन्फिनिटी पे टेंजेंट बनती हो। क्लियर। तो हम यहाँ क्या करते हैं, मान लिया हमें सेकंड डिग्री की कोई कोनिक की इक्वेशन लेके चल रहे हैं, इसकी एसएमटोट निकालनी है हमको। एसएमटोट चूंकि एक टेंजेंट है तो एक लाइन ही होगा। क्लियर। तो एसएमटोट निकालने के लिए हम क्या कर रहे हैं, हम पहले पढ़ चुके हैं कि कोई भी कोनिक की इक्वेशन और इसके एसएमटोट डिफर होते हैं केवल एक कांस्टेंट वैल्यू से। ये हम एसएमटोट के चैप्टर में भी पढ़ेंगे आगे, और जब भी हम कैलकुलस में पढ़ेंगे तो सिर्फ हमको जो भी इक्वेशन दी हुई है उसमें हमको एक कांस्टेंट और ऐड करना होता है एसएमटोट के लिए। तो यहाँ पे इस वाली इक्वेशन में जो हमारे पास वन नंबर की है, इसमें सी के साथ हम सी प्लस लैम्डा डाल देते हैं और ये मानते हैं कि ये हमारे कोनिक का एसएमटोट है। ओके, अब हमें किसी तरह से अगर लैम्डा की वैल्यू पता चल जाए तो हमें एसएमटोट पता चल जाएगा। ठीक है, हम ये जानते हैं कि लैम्डा इस तरह से हम चूज करते हैं कि हमें ये जो इक्वेशन नंबर टू है ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन बने, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन बनेगी तो कहीं ना कहीं टेंजेंट पे इन्फिनिटी पे जाके टच करेगा। ठीक है, और इन्फिनिटी पे जाके टच करने के लिए हमें कहीं ना कहीं इन्फिनिटी आना चाहिए। ठीक है, तो हमने अभी पहले पढ़ा था, उसी तरह से हम यहाँ कर रहे हैं। इस इक्वेशन को हम डिटर्मिनेट एक्स वाई और इनके कोऑर्डिनेट को एलिमिनेट करेंगे तो ये हमको हमारे पास पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन दिखाने के लिए ये डिटर्मिनेट बनेगा। ओके, और यहाँ से हम वही जो अभी पिछली स्लाइड में हमने आर्टिकल किया है इसको दो में ब्रेक कर लेंगे, एक सी वाला हो जाएगा और एक लैम्डा वाला हो जाएगा। तो लैम्डा की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाएगी, चूंकि आपके पिछले वाले केस में यहाँ माइनस था अब यहाँ प्लस है तो इसलिए लैम्डा की वैल्यू माइनस आएगी, del upon A B minus H square. ये लैम्डा की वैल्यू हम इस इक्वेशन में सब्स्टिट्यूट कर देंगे पहले नंबर पे, तो ये एसिम्प्टोट का समीकरण हो जाएगा। और डेल क्या है हमारा, वही है जो हम पहले निकालते थे, और A B minus H square ये सब हमको दिए हुए होंगे। तो किसी भी कर्व में दिए हुए कोनिक में एसिम्प्टोट निकालने के लिए हमको ए पता होना चाहिए, एच बी ये दिए हुए होंगे, डेल निकालेंगे और यहाँ पे हम रख देंगे। क्लियर। एक न्यूमेरिकल हम इस पे ले लेते हैं ताकि हमको क्लियर हो जाए कि ये न्यूमेरिकल हमने लिया है, find the asymptote of the conic इसका। क्लियर। इस कोनिक में आप देखें यहाँ पे ए वन है, बी माइनस टू है और सी माइनस टू है और माइनस टू है, और चूंकि हमको एसिम्प्टोट निकालना है, हमने प्लस लैम्डा जोड़ना है, इसलिए सी हो जाएगा minus two plus lambda. F है वाई का कोऑर्डिनेट, टू एफ वाई होता है, यहाँ पे थ्री है तो थ्री बाई टू हो जाएगा। इसी तरह से जी क्या होता है, एक्स का कोऑर्डिनेट, एक्स का कोऑर्डिनेट एक्स की टर्म ही नहीं है इसमें, तो जी को जीरो कर दिया। एच क्या होता है, two H X Y coordinate होता है, उसमें यहाँ पे खाली एक्स वाई दे रखा तो टू का डिवीजन देंगे, so that is minus one by two. तो हमें एक तरह से सबकी वैल्यू दी हुई है, हम इसके डिटर्मिनेट में रख देते हैं और इस डिटर्मिनेट को दो डिटर्मिनेट में ब्रेक कर देते हैं, दोनों की वैल्यू हम डिटर्मिनेट को ओपन करके सॉल्व कर लेते हैं, तो उससे हमें लैम्डा की वैल्यू वन मिल रही है। जब लैम्डा की वैल्यू वन आ गई तो हम समीकरण एक में लैम्डा बराबर वन रख देंगे, तो ये दिए हुए कोनिक का एसिम्प्टोट हो जाएगा। तो ये बहुत सिंपल चीज़ है, जो भी कोनिक आपको दे रखा है उसका एसिम्प्टोट चाहिए तो उसमें एक कांस्टेंट जोड़ दीजिए, कांस्टेंट जोड़ के उसको डिटर्मिनेट में लिखिए, डिटर्मिनेट में लिख के उसको दो डिटर्मिनेट में ब्रेक करिए, एक डिटर्मिनेंट से न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी, एक से लैम्डा में आएगी, उससे जीरो के बराबर इक्वेट करेंगे तो लैम्डा की वैल्यू आ जाएगी, वो लैम्डा की वैल्यू वापस समीकरण में वन में सब्स्टिट्यूट कर दीजिए, ये उस कोनिक का एसिम्प्टोट होगा। तो ये एसिम्प्टोट निकालने का तरीका है कोनिक का। तो आज के लिए इतना ही, आगे कल हम इससे आगे न्यूमेरिकल लेंगे और बात करेंगे। Thank you.